लोक निर्मान विभाग के विश्राम ग्रियर ज्वाला मुखी में कॉंग्रेस के नव निर्वाचित विधायक संजेर रतन ने उपमंडल के सबी विभिन विभागों के अधिकारियों व प्रशासन के साथ बैठक की बैठक में विधायक संजेर रतन ने लंबित पड़े कारि में अधिकारियों से चर्चा की वह आगामी भविश्य के लिए दिशा निर्देश दिए यह एलान किया है कि पिछले 9 महिने की कारियों को रोक दिये जाए और उन पर रिव्यू मागा जा रहा है इस वारे में सब क्या कहीं देखिए सरकार जब भी बनती है तो रिव्यू किया जाता है क्योंकि आनन फानन में चुनाव के मद्य नजर जो है वो पिछली सरकार जो होती है वो कई घोशनाएं कर देती हैं कई कारें को जो असुरू कर देती हैं जब कि उसमें बजट का प्राफधान नहीं होता है तो हमारा मकस्त मैं हों कामों को रोकना चाहते हैं कि कितने ऐसे काम है जो बिना बजट बीजटे के जो है वो गलत प्रचार करने के लिए लोगों को अपनी और अकर्ष्चित करने के लिए भारती जंता पार्टी ने हो चुनाब से पहले किया हैं अगर वो सही हों गये तो उनको पर जैजे दिकारी मिंटेंग से मेरी गड़ी हैं और मैंने निर्देश दिया है कि जन्ता की जन्भावनाओं की कदर करते हुए ये लोग जो हैं वो जन्ता का काड़े करेंगे और किसी भी प्रकार मुश्किल हमारे जोला उंख्येटरि की जन्ता को न आए इसका मैंने इन से जह बादा किया है और से जो यह आश्वास्थ और हमसुं मिलकर अधिकारी बी और हम भी जो आ वो सॉयोग करेंगे उनकी सेवा करेंगे हम सब जोएवต कि सहभा करने के लिए थतपर रहेंगे चौबिस गंटे मैं भी और अधिकारी विजौनकी जन्ता प्रशाशन के लिए पंकज शर्मा की रिपोर्ट